देश में फैली कुरोना महामारी के चलते देश का कर्ज GDP का अनुपात एतिहासिक इस्तर पर पहुँच गया है अन्तर रास्ट्रिय मुद्रा कुश आईमेफ की और से जारी की गई रिपोर्ट के मताबिक साल 2020 में देश का कर्ज 74 फीसद था जो की कुरोना संकट में बढ़कर 90 फीसद तक पहुँच गया है साल 2020 में देश का कुल GDP 189 लाक करोन रुपए पर था वहीं कर्ज करीब 170 लाक करोन रुपए था आईमेफ की और से जारी की गई रिपोर्ट के मताबिक देश का कर्ज तो बढ़ा ही है लेकिन इस समय पर एकॉनमी में जो सुधार और रिकवरी देखने को मिल रही है उसकी वजह से ये अनुपात करीब 10 पीसद तक घट भी सकता है